सो, कैसे हो आप सब दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे TVS Apache R T R one twenty five upcoming new bike के बारे में। अपाचे सीरीज के बाइक काफ़ी पॉपुलर है टीवीएस की तरफ से, लेकिन new Pulsar N S one twenty five, N X T one twenty five R के लॉन्च के बाद अब टीवीएस भी सबसे advance looking and affordable bike Apache one twenty five को लॉन्च करेगा। आज की डेट में मार्केट में ज़्यादा माइलेज वाले बाइक बिकते हैं। ऑलरेडी टीवीएस रेडर 125 को सेल कर रहा है, लेकिन रेडर 125 की लुक किसी को पसंद आती है एंड किसी को इस बाइक की लुक बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। सो टीवीएस जल्द अपाचे लवर के लिए अपनी अपाचे को 125 सीसी इंजन में डेवलप कर रहा है इंडिया लॉन्च के लिए। सो अपकमिंग TVS Apache 125 का लॉन्च आपको कब तक देखने को मिलेगा एंड इसका प्राइस कितना होगा, तो चलिए शुरू करते हैं आज के रिव्यू को। ओवरऑल डिजाइन अपाचे 125 का टोटली न्यू होगा। फ्रंट में आपको लेटेस्ट हेडलाइट का सेटअप मिलेगा। फ्यूल टैंक काफ़ी मस्कुलर होगा ब्रॉड लुक में। सीट स्प्लिट होगी जो कि बाइक को काफ़ी स्पोर्टी लुक देगी एंड राइडर का राइडिंग पोस्चर भी स्पोर्टी फील देगा। टेल सेक्शन लिफ्टेड होगा। सस्पेंशन फ्रंट में मिलेगा upside down fork front suspension जो कि सिर्फ आपको ड्यूक 125 में ही मिलता है। एंड अब आपको TVS Apache 125 में भी अपसाइड डाउन फोक सस्पेंशन मिलेगा गोल्डन कलर में। फ्रंट एंड रियर व्हील में आपको सिंगल डिस्क ब्रेक मिलेगी। रेयर टायर साइज स्लिम होगा एंड इस बाइक में आपको मीटर कंसोल मिलेगा डिजिटल कलर डिस्प्ले के साथ। सो अब बात करते हैं अपकमिंग TVS Apache 125 के इंजन एंड स्पेसिफिकेशन के बारे। इंजन इस बाइक में मिलेगा 124.8 सीसी 3 वाल्व एयर कूल्ड इंजन जो कि ओवरऑल पावर जनरेट कर देगा 11.2 एचपी। फ्यूल टैंक की कैपेसिटी रहेगी 10 लीटर तक एंड इस बाइक में आपको माइलेज मिलेगी 65 किलोमीटर पर लीटर तक। टॉप स्पीड ये बाइक जनरेट करेगा 100 किलोमीटर पर आवर तक, तो माइलेज इसमें डिसेंट मिलेगी एंड परफॉर्मेंस हाई होगी। All new TVS Apache R T R one twenty five के अगर हम फीचर्स की बात करेंगे तो इसमें आपको प्रोजेक्टर एलईडी हेडलाइट मिलेगी with LED DRL, TFT display के साथ। इसमें आपको डिफरेंट डिफरेंट राइडिंग मोड्स की ऑप्शन के साथ ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी ऑफर करी जाएगी। फ्रंट में आपको सिंगल चैनल एबीएस मिलेगा जो कि ऑप्शनल होगा एंड इसमें आपको स्टाइलिश इंजन काउल भी मिल जाएगा। सो TVS Apache 125 का प्राइस रखा जाएगा अप्रोक्सीमेट 90,000 से लेकर 95,000 तक। एंड लॉन्च इस बाइक का आपको देखने को मिलेगा upcoming festival season October month में इस ईयर में। एंड ये बाइक कंपटीशन देगा Bajaj Pulsar N S one twenty five and Hero Xtreme one twenty five R को, जो कि रिसेंटली लॉन्च है हीरो की तरफ से। सो होप करता हूँ आज की वीडियो आपको काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि कोई भी वीडियो मिस ना हो। चलिए मिलते हैं अगले रिव्यू में।